लीव ट्रैवल या फिर पर लिख देते हैं। सर एलटीसी क्या है? लीव ट्रैवल कंसेशन। एम्प्लॉयर ना, हाँ, नॉन मॉनेटरी किसी एलटीसी की नॉन मॉनेटरी कोई नहीं है, अभी देखते हैं, वो अलग चीज़ है, वो अलग देखेंगे। ब्लॉक ऑफ डेज होता है, ब्लॉक होता है, वो अलग देखेंगे। देखिए एलटीसी के अंदर अभी बहुत बेसिक सी चीज़ समझते हैं। एलटीसी में मालिक ना आपको घूमने के लिए दे देता है कि आप कुछ पैसे लीजिए और घूम के आइए। मान लो आपको पचास हज़ार रुपये दिया घूमने को, घूमने का मतलब आपका होटल का भी खर्चा मालिक उठाएगा, आपका भी खर्चा मालिक उठाएगा, साथ में आपके फैमिली का भी, लेकिन फैमिली के लिमिटेशन लगाए हुए हैं, इतने ही जा सकते। उसके बाद आने जाने का भी किराया, और ये चार साल में एक बार दिया जाता है। चार साल को हम ब्लॉक बोलते हैं, एक ब्लॉक। तो मैं ब्लॉक को थोड़ा बाद में लेके चलूंगा, अभी बहुत बेसिक से समझते हैं जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है और जो सिंपल सी चीज। तो आपको जब भेजा जाता है घूमने के लिए पचास हज़ार दिया, तो अगर आपने पूरे के पूरे पचास हज़ार खर्च कर दिए तब तो आपके सैलरी में कुछ नहीं जुड़ेगा। आप पर्सनल घूमने जा रहे हो तब भी गवर्नमेंट ने माफ करा हुआ है, लेकिन पचास हज़ार में से आपने तीस खर्च करके बीस बचा लिए हैं तो बीस हज़ार आपके सैलरी में जोड़ दिए। अब बात करते हैं, यहाँ मेजर पॉइंट है सर आना और जाना। जाने के लिए आपको बोला गया भैया आप ट्रेन से जाइए, आप बस से जाइए या फ्लाइट से जाइए, हमें कोई एतराज़ नहीं है। ट्रेन में जाएंगे तो AC first class AC ticket से जा सकते हैं, फ्लाइट में जाएंगे तो इकोनॉमिक में जाएंगे, ऐसा नहीं बिजनेस क्लास में बैठ के चले गए तो उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। बस में जाएंगे तो जो डीलक्स बस है एसी वाला, जिसे वॉल्वो बस वगैरह बोलते हैं, उसमें जा सकते हैं। घर आने जाने के लिए हो, कहीं घूमने के लिए, और इंडिया में ही घूमना है, ऐसा नहीं आप चले गए भाई सिंगापुर घूमने के लिए, भले ही पच्चीस हजार खर्च हो रहा हो सिंगापुर दुबई घूमने में, वो फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा। वो बोला गया इन इंडिया घूमना है आपको, आप बाहर नहीं घूमने जाएं। दूसरा शॉर्टेस्ट रूट आपको देखना है। शॉर्टेस्ट रूट का मतलब ऐसा नहीं है कि आपको जाना था मुंबई तो पहले हरियाणा गए, फिर आप पंजाब गए, फिर वहाँ से घूम के आपने फ्लाइट लिया और गए मुंबई, नहीं, जो सबसे शॉर्टेस्ट रूट है उससे जाना है आपने। और आप और आपकी वाइफ और दो बच्चे, बस। दो बच्चों से अगर ज़्यादा गए तो जो तीसरा बच्चा होगा उसका जो भी खर्चा होगा उसका टैक्सेबल में डाल देंगे। जब ये दो बच्चे बोले गए ना तो यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हो गई। अब जुड़वा का क्या करेंगे, ट्विंस का। भाई हो सकता है दो बच्चे बोले, अब दो ट्विंस हैं तो चार हो गए गिनती में, तो क्या करेंगे, हो गए ना चार बच्चे। तो लॉ कहता है सर एक सर्टेन डेट डिसाइड कर दिया 2004, मैं एग्जैक्ट डेट बता पाऊँगा आपको, थोड़ा सा डेट मेरे माइंड से स्किप हो रहा है, डेट बताइए, डेट मेरे माइंड से गलत ना लिख दूँ आपके लिए, मैं एक बार देख लेते हैं डेट, ढूंढना भी तो पड़ेगा, पता नहीं कहाँ कहाँ लिखा होता है। एलटीसी मिल जाओ, एलटीसी 1999 और 2004 में कंफ्यूजन, क्योंकि दो जगह लिमिट लगी हुई है। देखो किसी को एक दस उन्नीस सौ अट्ठानवे कहा गया, अगर एक दस उन्नीस सौ अट्ठानवे से पहले अगर चिल्ड्रन बॉर्न हुआ, मैं सारी बातें लिखूँगा, तो ट्विंस को हम एक ही काउंट करेंगे, यानी चार बच्चे जा सकते थे ट्विंस हो तो। एक दस उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद आपका ट्विंस को दो काउंट करेंगे, यानी एक बेसिक सा रूल है। मेजर क्या पूछा जाएगा जो मैंने बताया, एक बार फटाफट मैं क्विकली यहाँ पे चार्ट बना देता हूँ आपके लिए, आप देखिए फटाफट से समझ में आ जाएगा। यहाँ बात करते हैं हम चार्ट बना देते हैं, फिर क्विकली रिवाइज भी करा देंगे। सर यहाँ पे आप जाओगे घूमने, LTC leave travel concession. Sir आप जब जाओगे घूमने, यहाँ नंबर ऑफ पर्सन और यहाँ पे टिकट यानी फेयर, किराया। सर आप घूमने जाते हो तो दो बातें हो सकती है, आपके पास जाने के संसाधन तीन हैं। सर या तो आप जाओगे रेल से, या सर जाओगे आप बस से, या सर जाओगे आप एयर से। सर अगर आप जाते हो रेल से, बस से और एयर से, तो ऐसे सिचुएशन में सबसे पहले देखा जाएगा कि रेल के केस में फर्स्ट क्लास एसी। अब कुछ लोगों ने रेल का ट्रेवल किया भी होगा, कुछ ने नहीं किया होगा, तो फर्स्ट क्लास सबसे प्रीमियम क्लास माना जाता है। राजधानी वगैरह ट्रेन है, वहाँ पे फर्स्ट क्लास लगाया जाता है। बाकी इसमें तीन क्लासेस होता है, first class, second class, third class, उसके बाद आ जाता है स्लीपर। तो इस तरीके से रेल का कैटेगराइज है। बिल्कुल। और आप बस के केस में एसी बस लिख देता हूं मैं आपको, वैसे हालांकि लॉ के अंदर डीलक्स बस का इस्तेमाल किया गया है, मैंने एसी बस लिख दिया है यहाँ आपके समझने के लिए, यानी सबसे महंगी बस। एयर के लिए इकोनॉमिक क्लास, क्योंकि एयर का किराया महंगा होता है। परिवार, फैमिली, फैमिली की बात करें तो फैमिली के अंदर सर तीन बातें हैं। सर तीन बातें कौन सी हैं? एक हो गए आप सेल्फ, एक वाइफ और एक चाइल्ड।
सर सेल्फ के केस में और वाइफ, वाइफ तो एक ही होगी, सेल्फ के केस में तो नॉर्मल ट्रीटमेंट। सर वाइफ के केस में भी नहीं, मल्टीपल वाइफ हो सकती है। चाइल्ड के केस में टू चाइल्ड। यहाँ पे रूल बनाया गया मल्टीपल बर्थ यानी ट्विंस, अगर ट्विंस है एक दस उन्नीस सौ अट्ठानवे से बिफोर तो ट्विंस को तो यहाँ पे ट्विंस को वन चाइल्ड माना जाएगा। अगर आपका है आफ्टर एक दस उन्नीस सौ अट्ठानवे, nineteen eighty eight, nineteen eighty nine, nineteen ninety eight after, तो आपका ट्विंस टू चाइल्ड काउंट होंगे। सर ये दिख नहीं रहा आपको, चलिए दिखाते हैं।
चलिए ध्यान दीजिए, देखिए एलटीसी लीव ट्रेवल कंसेशन फिर से देखते हैं। सबसे पहले टिकट की बात कर लेते हैं। एलटीसी में टिकट की बात, अगर आप रेल से ट्रेवल करते हो तो फर्स्ट क्लास एसी में जो किराया लग रहा है शॉर्टेस्ट रूट से वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। बस में डिलक्स बस एसी बस से ट्रेवल करोगे वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। एयर यानी फ्लाइट से ट्रेवल करते हो तो आप इकोनॉमिक क्लास आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अब बच्चे बोलते हैं कि सर अगर कुछ भी ना हो तो कैसे करेंगे, तो वहां पे जो आपका नॉर्मल शॉर्टेस्ट रूट है, बाइक पेट्रोल वो खर्चा जो भी करते हो वो एग्जेम्पशन मिल जाएगा। अब सर घूमने के लिए पैसा दिया जा रहा है, लीव ट्रेवल कंसेशन मतलब जाइए चार साल में एक बार आपको कंपनी देता है घूमने को, तो चार साल को बोला जाता है ब्लॉक, एक ब्लॉक में आपको एक बार घूमने को दिया जा रहा है, पूरे परिवार के साथ जाइए घूमने को तो आपका एग्जेम्पशन मिल जाएगा, आपके सैलरी का पार्ट नहीं होगा। यहाँ पे आपको सर वो कैश में कुछ भी अमाउंट दे सकते हैं, पचास हजार भी अमाउंट दे सकते हैं और पाँच लाख भी अमाउंट दे सकते हैं, डिपेंड आपने खर्च कैसे किए हैं। मान लो आपको पाँच लाख रुपए पैसे मिले, आप बिजनेस क्लास से घूमने चले गए, सब टैक्सेबल हो जाएगा। आपको जाना किससे, इकोनॉमिक क्लास से, ठीक है ना। अब खर्च कितना करते हो, और अपने साथ आप अपने फैमिली को भी ले आ सकते हो, जिसमें सेल्फ तो जाएगा ही जाएगा, वाइफ के अंदर सिर्फ वन वाइफ अलाउड है, अगर मल्टीपल वाइफ है तो नहीं अलाउड है वहां पे। नहीं, लॉ में है ऐसा प्रोविजन। अब क्या करें, दो दो अगर हो तो क्या कर सकता है। हमारे जो जिस एरिया में रह रहा हूँ यहाँ के एमएलए उनकी दो वाइफ है, इसमें क्या दिक्कत है। हाँ, अब चाइल्ड की बात करते हैं। चाइल्ड की अगर बात करते हैं, चाइल्ड में दो बच्चे ले जा सकते हैं, लेकिन अगर मल्टीपल बर्थ हुआ यानी ट्विंस का केस हुआ तो अगर बच्चे का जन्म उन्नीस सौ अट्ठानवे, 1998 से पहले का है तो दो बच्चे को एक ही बच्चा काउंट किया जाएगा। अगर उसका डेट ऑफ बर्थ 1998 के बाद का है तो दो, अगर ट्विंस हुआ तो एक ट्विंस को दो बच्चा काउंट किया जाएगा। यानी अगर मान लेते हैं कि कोई 2001 में ट्विंस होता है, दो ट्विंस है उसके, तो इस केस के अंदर वो कितने बच्चों को ले जाए जा, जा सकता है, चार माना जाएगा। दो बच्चों का सारा खर्चा वर्चा सब टैक्सेबल कर देंगे, डिवाइड कर, ठीक है। पहले बताइए यहां तक कोई डाउट? एक बार मैं चाइल्ड वाला बता देता हूं सर, उन्नीस सौ अट्ठानवे और आफ्टर, ठीक है, यहां पे सिंगल चाइल्ड है, एक चाइल्ड है, पांच हजार खर्चा, पांच हजार खर्चा, बोथ अलाउड। यहां पे ट्विंस है, ट्विंस मतलब दो ही बच्चे हुए, दस हजार खर्चा, दस हजार खर्चा, बोथ अलाउड, कोई टैक्सेबल नहीं होगा। यहां पे टू ट्विंस है।
या एक ट्विंस और एक अलग से बच्चा है। तो अगर टू ट्विंस हुआ या एक ट्विंस एक अलग से बच्चा हुआ तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे अगर मान लेते हैं कि टू ट्विंस मैंने बोला बीस हजार खर्चा है, तो एक ट्विंस का मान लो पांच पांच हजार रुपए जा रहा है, तो यहाँ पे फुल्ली बीस हजार अलाउड है, लेकिन यहाँ पे आपका बीस हजार खर्च हो रहा है तो आपको दस हजार अलाउड किया जाएगा। बाकी के जो दो बच्चे हैं ना, क्योंकि यहाँ पे भी चार बच्चे हो गए इस केस में, और यहाँ पे चार, यहाँ पे चार, अट्ठानवे से पहले तो टू ट्विंस अलाउड दो ही माने जाएँगे, और अट्ठानवे के बाद दो ट्विंस को हम चार बच्चे मान के करेंगे। और यहाँ पे बीस हजार रुपये अगर खर्च हुआ है तो सर बीस हजार में से दस हजार अलाउड हो जाएगा, बाकी दस हजार आपके सैलरी में ऐड कर दिया जाएगा। ये कहानी है यहाँ, बताइए समझ में आए बात आपको, क्लियर है? यानी ये था हमारा treatment LTC leave travel concession, perquisites का पार्ट है ये। तो परक्विजिट्स भी देखो धीरे धीरे हमारा हो ही रहा है कहीं ना कहीं। तो चलिए सर आते हैं अब हमारे पुराने क्वेश्चन पे। यहाँ पे किसी को डाउट, किसी बच्चे को डाउट? बच्चे पूछ रहे हैं दो, दो वाइफ है तो क्या होगा भैया, एक को ले जाओ एक को छोड़ दो, ज्यादा लेके नहीं जाना भीड़ को, एक को ही ले जा सकते हो, एक को अपने खर्चे पे ले जाइए भैया, कंपनी नहीं उठाएगी उनका खर्चा। इसमें गवर्नमेंट और प्राइवेट का कोई नहीं है, दोनों के लिए सेम रूल लगता है। गवर्नमेंट के लिए भी यही है, प्राइवेट के लिए भी यही है। यहाँ पे गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट का है ही नहीं कंसेप्ट।